यूनिवर्स हम यूनिवर्स के बारे में काफ़े कुछ जानते हैं लेकिन जितना भी जानते हैं ये तो बस इसके सीक्रेट्स के रिवील होने की शुरुआत है टार्क मैटर, टार्क एनरजी और किन किन ग्रहों पर जीवन पनब सकता है इन सवालों के जवावों को जानने के लिए वैग्यानिकों ने बहुत तरह के टेलिस्कोप का निर्मान किया है जिन्होंने बहुत से सवालों का जवाव ढूंडने में हमारी मदद की है जैसे हबल स्पेस टेलिसकोप, स्विफ्ट गामरी बर्स्ट एक्स्प्लोरर, जेम्स वैब स्पेस टेलिसकोप नासा ने हाली में एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट किया है जिसमें वो एक और नया टेलिसकोप स्पेस में लाँच करेंगे और इस टेलिस्कोप की खास बात ये है कि ये नासा के लिए एक ग्राउंड बैक टेकनोलोजी के जैसा है क्योंकि ये युनिवर्स के कई राजों को खोल देगा पिक बैंक से लेकर युनिवर्स में आज तक जो भी बदलाव आया है उन सब को समझने में मदद करेगा सो गाइज इस वीडियो में हम जानेंगे मदर ओफ हबल यानि नैंसी ग्रेस रोमन स्पेस टेलिसकोप के बारे में सो गाइज शुरू करती हैं इस वीडियो को मदर ओफ हबल का पहले नाम था टावलियो फर्स्ट यानि वाइड फिल्ड इंफ्रारेड सर्वी टेलिसकोप जो कि अभी अंडर ड्वेल्पमेंट है ये टेलिसकोप नैंसी ग्रेस रोमन के आउनर में ड्वेल्प किया जा रहा है और नैंसी ग्रेस रोमन को मदर ओफ हबल कहा जाता है क्योंकि हबल टेलिसकोप को बनानी में उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है अब दोस्तों उनकी हिस्ट्री को साइड रखते होए हम आते हैं मुख्य टेलिसकोप पर दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि टेलिसकोप दो तरह के होते हैं चोटे टेलिसकोप और बड़े टेलिसकोप लेकिन इनकी खास बात ये है कि इनका काम एक दूसरे से बिलकुल उलट है कहने का मतलब है जो बड़े टेलिस्कोप है वो छोटी इमेजिस कैप्चर करते है और जो छोटे टेलिस्कोप से वो बड़ी इमेजिस कैप्चर करते है लेकिन उनकी इमेजिस इतनी क्लियर नहीं होते W1st की खास बात ये है कि इस टेलिसकोप में दोनों तरह के टेलिसकोप की खूबिया मौजूद है अगर हम Hubble Space Telescope से इसकी तुलना करते हैं तो ये Hubble Telescope के मुकाबले 100 गुना बड़ी तस्वीर खीच सकता है और उससे भी क्लियर दोस्तो अगर हमें वहीं क्वालिटी 100 गुना क्वांटिटी में मिले तो इससे बड़िया बात क्या है वैग्यानकों के लिए और क्या हो सकते है नासा का मानना है कि इस टेलिसकोप के द्वारा इस काले अंत्रिक्ष में क्रोड़ो ग्रहड जो छिपे होे हैं उन्हें भी खोजा जा सकता है इस टेलिसकोप की एक इमेज में मिलकीवे जैसी क्रोड़ो गैलेक्सीश को एक साथ कैप्चर किया जा सकता है अगर हम ना सके वैग्यानकों की माने तो इस टेलिसकोप के जरья हम जान पाएंगे डार्क इनर्जी को स्टड़ी करने के लिए तो द.4 मीटर्स के डायमीटर का बहुत ही पावरफुल मिरर लगा है NASA का मानना है कि यह टेलिस्कोप अपनी लौंच के बाद लगभग एक लाख एक्जो प्लैनेट्स को खोजेगा बोला जाये तो एक लाख हैबिटेबल प्लैनेट्स यानि की एक लाख एलियन्स NASA W1 को 6 साल के मिशन के लिए त्यार कर रहा है इसका मतलब की NASA 6 साल के अंदर मिल्किवे गैलेक्सी यानि वो गैलेक्सी जहां हम रहते हैं जहां हमारी प्रिथ्विक घूम रही है उसे कॉजमिक टाइम में स्टड़ी करना कॉजमिक टाइम का मतलब है कि कई करोड साल पहले हमारी गैलेक्सी कैसी थी किस तरह दिखाई देती थी उसका पता लगाना हमारे युनिवर्स में अलग-अलग तरह की गैलेक्सीज पाई जाती हैं जैसे मिलकीवे गैलेक्सी, एंड्रोमिडा गैलेक्सी, सॉम्ब्रेरो गैलेक्सी और बहुत सी और गैलेक्सीज इस टैलिस्पोप प्रोजेक्ट के वैग्यान को का मानना है कि अगर हमें यह पता लगाना है कि ये गैलेक्सी किस तरह और किस तरीके की गरम गैसिस से बनी है जिसमें बहुत सारे सितारे, सैटलाइड्स, ग्रह, एस्ट्रोइड्स और बहुत सी अलग-अलग तरह की चीजे मौजूद है अगर हमें उसकी अर्बो-घर्बो साल पहली की तस्वीर निकाल ली हो, जब इस गैलेक्सी का जनम हुआ, तो डवल्यो फर्स्ट हमारी ऐसी इमेजिस को कैप्चर करने में हेल्प करेगा नासा की अनुसार ये टेलिस्कोप एक लाख एक्जो प्लैनेट्स को ढूंडने में मदद कर सकता है एक्जो प्लैनेट्स वो प्लैनेट होते हैं, जो हमारे सॉलर सिस्टम के बाहर मौचूद किसी और तरह के स्टार का चक्कर लगाते हैं नासा के अब तक के बेस्ट टेलिसकोप, हबल स्पेस टेलिसकोप की तोलना अगर नैंसी ग्रेस रोमन टेलिसकोप के साथ की जाए तो ये अब तक का बेस्ट टेलिसकोप माना जा रहा है क्योंकि Hubble के मुकाबले एक साथ कई galaxies की image capture कर सकता है NASA का कहना है कि ये नजर रखेगा युनिवर्स में होने वाले gravitational micro lensing event पर ये तब होते हैं जब कोई planet और उसके host star background star के सामने से गुजरते हैं ऐसे event बहुत ही कम होते हैं और युनिवर्स के बहुत बड़े हिस्से में दिखाई देते हैं जिसके वज़ा से इने catch करने के लिए capabilities भी बहुत ज़ादा होनी चाहिए एक्जो प्लेनेट की study को और गहरा करने के लिए ये telescope काफी मददगार साबित होगा जोकि आज की capabilities के मुकाबले कई गुना ज़ादा होगा नैंसी ग्रेस रोमन टेलिस्कोप हमारे युनिवर्स के आज तक के सबसे बड़े कॉजमी questions को भी solve करने में मदद करेगा इसका wide field view और chronographic instruments नासा के बच्योहे mission को पूरा करने में मदद करेंगे सो guys ये है नासका नैंसी ग्रेस रोमन स्पेस टेलिसकोप जोकि space exploration को next level पर ले जाएगा ये telescope space science and technology का बहुत important हिस्सा रहेगा आने वाले 10 सालों में अभी तो ये telescope under development है और उमीद है कि 2025 तक ये telescope space में launch हो जाएगा और हमारी space exploration को और भी highlight कर देगा दोस्तो आपका क्या कहना है नैंसी ग्रेस रोमन स्पेस टेलिसकोप के बारे में हमें comment section में जरूर बताएग दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इसे like और share जरूर करें और हमारे चैनल स्पेस डोस को subscribe करना बिलकुल भी ना भूलें और bell notification on जरूर कर लें ताकि नई वीडियो की notification आपको upload होते ही मिल जाए थैंक्यू फॉर वाचिंग दोस्तो इस वीडियो को अंतक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद